हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे class6 की इंग्लिश रीडर का lesson 2 the swing. Swing मतलब होता है झूला। ये एक छोटी सी पोयम है जो कि रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन द्वारा लिखी गई है। तो हम शुरू करते हैं। How do you like to go up in a swing? झूले में ऊपर जाने पर तुम्हें कैसा लगता है? Up in the air so blue, हवा में ऊपर नीले आकाश में। ओह, I do think it's the pleasant thing ever a child can do. मुझे तो ऐसा लगता है कि एक बच्चे के द्वारा किया गया सबसे अच्छा कार्य और सबसे आनंदमय कार्य यही है। Up in the air and over the wall, हवा में ऊपर और दीवार के ऊपर। Till I can see so wide, मैं बहुत कुछ देख सकता हूँ। Rivers and trees and cattles and all over the countryside, वहाँ पर मुझे दूर दूर तक नदियाँ, पेड़, मवेशी, मवेशी का मतलब होता है पशु, जिसका यहाँ पर कैटल दिया हुआ है, कैटल मतलब पशु। ओवर द कंट्री यार्ड, और भी ग्रामीण का जो क्षेत्र है वह बहुत मुझे दूर दूर तक दिखाई देता है जब मैं झूले में ऊपर जाता हूँ तब। Till I look down on the garden green, जब तक मैं हरे भरे बगीचे की ओर देखूं। Down on the roof so brown, और बहुत ज़्यादा भूरी जो छत है उसके नीचे आऊं। Up in the air I go flying again, और तभी मैं वापस ऊपर चला जाऊं। Up in the air and down, हवा में मैं ऊपर और नीचे आता जाता रहूं। तो ये जो छोटी सी पोयम है जो कि झूले के बारे में है, रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन द्वारा लिखी गई है। इसके बाद हम इस चैप्टर की एक्सरसाइज जो है वो देखेंगे। Thank you so much.